9 मार्च 2019 बाबने का मीठे बच्चे घड़ी घड़ी बाप और वर्से को याद करो बाप रूहानी सर्जन तुम्हें निरोगी बनने की एक ही दवा बताते का दवा है बच्चे मुझे याद करो प्रशन है अपने आप से कौन सी बाते करो तो बहुत मज़ा आएगा उतर है अपने आप से बाते करो इन आखों से जो कुछ देखते हैं ये तो सब खत्म हो जाना है बस हम और बाबा ही रहेंगे एक मैरवा एक तू रहे ऐसकर ये सारे जान होते कहते हैं आईसी हम रहें और बाबा ही रहेंगे तो मीठा बाबा हमको स्वरक का मालिक बना देते हैं ऐसी ऐसी बाते करो उसके लिए क्या अगना बड़ेगा एकांत में चले जाओ तो तो बहुत मज़ा आएगा एकां एक यहां स्टार्ट करो अन्त में बाबा इस परम धाम चले यहां से फिर इसको याद करो वहां बैठके तो बड़ा मज़ा आएगा ओम शान्ती परम पिता शिव भगवान वाच मीठे मीठे बच्चों को पुरशोत्तम संगम यूग कदम कदम पर याद रहना चाहिए सबसे इपोर्ण आज का क्या है हमें हमेशा याद गया रहना जी है ये पुरिशोत्तम संगम यूग है उत्तम से उत्तम पुरिश बनने का यूग है ये भी तुम बच्चे ही जानते हो सो भी नमबर वार पुरिशार्ट अनुसार तो ये मुद्धी में याद रहे हम अभी पुरिशोत्तम संगम यूग पर पुरिशोत्तम बन रहे है और ये जो रावन का पिंजड़ा है उन से बाबा हम को छुटकारा दिलाने आया है जैसे कोई पंच्ची को पिंजड़े से निकाला जाता है तो वो बहुत कुश होकर उड़कर सुख पाते है ऐसे ही तुम बच्चे भी जानते हो ये रावन का पिंजड़ा है अनेक परकार के दुख ही दुख है अब बाप आये हैं इस पिंजड़े से निकालने के लिए है तो मनुशी ही जानते ही बिजने भसे है तो मनुशी ही फिर शास्त्रों में लिख दिया देवताओं और असरों की लड़ाई लगी फिर देवताओं ने जीता अब लड़ाई की तो इसमें कोई बात ही नहीं तुम अभी असर से देवता बन रहे हो आसूरी रावन अर्थात पांच विकारों पर तुम जीत पाते हो ना की रावन संपरदाय पर विकारी लोगों पर जीत नहीं बाते हैं विकारों पर जीत पाते हो तो पांच विकारों को ही का जाता है रावन बाकी किसी को जलाने आदी की तो बात ही नहीं तुम बच्चे बड़े खुश होते हो अभी हम ऐसी दुनिया में जा रहे हैं जहां ना गर्मी है ना सर्दी सदैव बसंत रितु ही रहती है यानि सत्योग स्वर की बसंत रितु अब आती है ये बसंत रितु तो थोड़े समय के लिए आती है वो बसंत रितु तो तुम्हारे लिए आदा कल्ब के लिए आती है वहां गर्मी आदी होती नहीं क्योंकि गर्मी से भी मनुश्यों को दुख होता है गर्मी से मनुश्य मर पड़ते हैं तो इन सभी दुखों की बातों से छूटने के लिए हम को अविनाशी सरजन बहुत सहज दवाई देते हैं और उस सरजन के पास जाएंगे तो अनेक दवाईयां आदी याद आएंगी और यहां इस सरजन के पास तो कोई दवाईय नहीं है सिर्फ उनको याद करने से सब रोग छूट जाते हैं और दवाईयादी कुछ भी नहीं है तो बच्चे कहते थे आज ना सेमिनार करेंगे किसमेना करना आज चार्ट कैसे लिखना चाहिए कहते हैं चार्ट कैसे लिखना चाहिए बाबा को कैसे याद करना चाहिए कि इस पर आज सेमिनार करेंगे बच्चों ने प्रोग बनाया अब बाप तो तकलीफ नहीं देते हैं कि बैठ कर लिखो कागज खराब करो जरूरती नहीं रहती बाप तो सिर्फ कहते हैं बुद्धी में कोई और में मनते हैं बुद्धी में बाप को याद करो अग्यान काल में बाप को याद करने के लिए चार्ट बनाया जाता है क्या इसमें लिखा पड़ी करने की कोई जरूरती नहीं बाप को कहते हैं बाबा हम आपको भूल जाते हैं कुई स daylight कर दो क्या कहेंगे कहते भी हैं हम जीते जी बाप के बने हैं क्यों बने हैं बापाने हमें अटॉप्ट किया हैं बाप से विश्व की बादशाही का वर्सा लेने फिर ऐसे बाप को तुम भूलते क्यों हो ऐसा बाप जिस से इतना भारी वर्सा मिलता है मलकियत मिलती है उनको तुम याद नहीं कर सकते हो इतना बार तुमने वर्सा लिया है फिर भी भूल जाते हो अरे बाप से वर्सा लेना है तो याद भी करना है और दैवी गुन भी धारन करने है लिखना क्या है ये तो हर एक अपनी दिल से पूछे नारद का भी मिसाल है खुद कहते हैं नारद बड़ा भगत था तुम भी जानते हो जनम जनमांतर के हम पुराने भगत है हम मीठे बाप को याद करके कितना खुश होते है जो जितना याद करते है वो ही लक्षमी नराएन को वरने लाइक बनेंगे अब कोई गरीब का बच्चा जाकर सहुकार की गोद लेता है तो कितना खुश होता है तो क्या करो बाप क्या करता गया वो बाप को और प्रॉपर्टी को ही याद करते है यहां तो बहुत है जिनको बेहद के बाप का बच्चा बन रजाई लेने का भी अक्कल नहीं आता यहों में करना क्या है बापा पे पहुंजो विश्व का मारजा बन जो राजा बन जो इतना भी अक्कल नहीं आता वन्डरफुल बात है जो बाप स्वरक का मालिक बनाते हैं उनको याद नहीं कर सकते हैं बाप बच्चों को एड़ाप्ट करते हैं ऐसे बाप को याद ना करना यह तो बड़ी वन्डरफुल बात है घड़ी घड़ी बाप और बाप की प्रॉप याद आनी चाहिए बाप कहते हैं मिठ्he मिठ्ष सिक्लदे बच्चों तुमने बुलाया ही है एडॉप्ट करने के लिए बाप को बुलाया जाता है ना तो बाप ही है बाप ही सवरकिस्था अपना करते हैं और स्वरग का वर्षा देते हैं तुम पुकारते भी हो बाबा हम पतितों को आकर गोद में लो आप यह कहते हो हम पतित कंगाल छीची वर्थनोटे पैनी हैं तो बेहत के बाप को तुम भक्ती मार में पुकारते रहते हो अब बाप कहते हैं भक्ती मार में भी तुम को इतना दुख नहीं था अभी मनुश्यों को कितना दुख है बाप आया है तो जरूर विनाश का भी समय होगा तुम जानते हो इस लड़ाई के बाद फिर कितने जनम कितने वर्ष लड़ाई का नाम ही नहीं रहेगा कभी लड़ाई लगेगी नहीं ना कोई दुख रोग आदी का नाम होगा अभी तो कितनी धेरो बिमारियां हैं भाप कहते हैं मीठे बच्चों हम तुम को सभी दुखों से चुड़ा देंगे तुम याद ही करते हो हे भगवान आकर दुख हरो सुख शांती दो ये दो चीज़े हर एक मांगते हैं क्यों यहाँ है अशांती शांती के लिए फिर शांती के लिए जो राय देते हैं उन्हों को प्राइज मिलती रहती है बिचारों को मालूम ही नहीं कि शांती कहा किसको जाता है शांती तो मीठे बाप के सिवाए और कोई दौरा मिली ना सके कितनी तुम मेहनत करते हो समझाने की फिर भी समझते ही नहीं तुम गौर्मन्ट को भी लिख सकते हो मुफ्त में क्यों पैसे बरबाद करते हो शांती का सागर तो एक ही बाप है वही विश्य में शांती स्थापन करते हैं तो गौर्मन्ट के हेड्स को अच्छे अच्छे कागज पर रॉयल्टी से चिट्थी लिखनी चाहिए कोई अच्छा कागज देखकर समझते हैं कि शायद ये किसी बड़े आदमी की चिट्थी है अच्छा लेटर हेड हो बड़े हमनाय हो अच्छा कागज देखकर उस पर उस पर लिखो बो विश्य में शांती जो तुम कहते हो पहले कभी हुई है जो फिर उसी पर कार मिले जरूर कभी मिली होगी तुम को मालूम है तुम तिथी तारीक सब लिख सकते हो बाप नहीं आगर विश्य में शांती सुख स्थापन किया था वो सत्यू का समय था ये लक्षमी नारायन है डैनैस्टी की निशानी ब्रहमा और तुम ब्रामनों के पाड़ का किसी को पता ही नहीं है मुख्य पाड़ तो ब्रहमा का है ना क्योंकि वो ही रत बनते हैं और जिस रत द्वारा बाप इतना कारिक करते हैं नामी है पदमा पदम भागे शाली रत तो विचार करो कैसे किस को समझाए मनुश्यों को कितना नशा है अब तुम को बाप का ही परिचे देना है ग्यान तो है ही सिर्फ ग्यान सागर बाप के पास वो जब आएं तब ही तो आ कर दें तब तक तब तक ग्यान तो कोई दे ही ना सके भगती तो सब भगत करते ही रहते हैं और ग्यान एक ही बाप देते हैं और ग्यान का स्थाई पुस्तक कोई बनता ही नहीं मुली की किताब रादे अगराम ऐसा नहीं है ग्यान तो कानों से ही सुनना होता है ये किताब आदी जो तुम रखते हो ये सब टैमप्रेरी है जिसे शास्तर रखना ग्रंट रखे हमने बाप कहते हैं ये भी सब खत्म हो जाएंगे तुम नोट्स लिखते हो ये भी खत्म हो जाने है ये सिरफ अपने पुर्शार्थ के लिए है बाब कहते हैं टॉपिक्स की लिस्ट बनाओ तू याद आएगा परंतू परंतू ये तो जानते हो ये पुस्तक आदी कुछ भी नहीं रहेंगे तुमारी बुद्धी में सिर्फ याद ही चल पड़ेगी तुमाई है बाबा की याद कितनी रही वो इसा जाएगी बागी बुक्स बगरा कुछ साथ ने जानी है आत्मा बिलकुल बाप जैसी भरपूर हो जाती है बाकी जो भी पुरानी चीजे इन आखों से देखते हो वो भी खतम हो जाएगी पिछाडी में रहना कुछ भी नहीं है बाप है अविनाशी सरजन आत्मा भी अविनाशी है एक शरी चोड़ दूसरा लेती है तो दिन प्रतिर दिन जो भी शरीर मिलता है छीची ही मिलता है यह मेरा लास जर्म का छीची शरीर है इसका मतलब इससे पहले कितनी अच्छे अभी तुम बच्चे जानते हो हम श्रेष्ठाचारी बन रहे हैं बाप ही बनाते हैं सादू संत आधी थोड़ा ही बनाते हैं जनी बाप तुमको श्रेष्ठाचारी बनाते हैं श्रेष्ठ आचरन वाला बनाते हैं बाबा कहते मीठे बच्चे मैं तुम्हें अपने नैनों पर बिठा कर ले जाओंगा किना सुन्द रहता है नहीं क्या करते हैं बाबा मैं तुम्हें अपने नैनों पर बिठा कर ले जाओंगा आत्मा भी यहां नैनों पर बैठती है बाप कहते हैं यह आत्माएं तुम सब को निहाल करके ले जाओंगा बस बाकी थोड़ा समय है अब मेनत करो और अपनी दिल से पूछो मैं स्वीट बाबा को कितना याद करता हूँ कैसे याद करना है हीर रांजा का विकार के लिए लव नहीं था शरीलिक प्यार था याद करते थे और सामने आ जाता था दोनों आपस में मिल जाते थे बाप कहते हैं तुम भी ऐसे बनो वो है एक जनम के आशिक मशुग तुम हो जनम जनमांतर के ये बाते इस समय ही होती है आशिक मशुग का अक्षर भी स्वरग में नहीं है वो भी पवित्तर रहते हैं मंसा में ही ख्याल आते हैं सामने देखा और खुश हुए उग्वा का विकार के लिए तोड़नी होता लिए जितने भी हुए ये तो तुम बच्चों को देखने की तो कोई चीजी नहीं इस समय तुम सिर्फ अपने को आत्मा समझो और माशुग बाप को याद करो आत्मा समझ बाप को बहुत खुशी से याद करना है बाप समझाते रहते हैं भक्ती मार्ग में तुम ऐसे आशिक थे माशूग पर कुर्बान जाते थे आप आएंगे तो हे माशूग हम तुम पर वारी जाएंगे हम आपर कुर्बान जाएंगे अब माशूग आया हुआ है सब को गोरा बनाने अब जो जैसा है ऐसा बनाने की कोशिश करते हैं तुम गोरा बनते हो मत प्योर बनते हो तो शरीर भी गोरा बनेगा खाद आत्मा में ही पड़ती है अब तुम मुझे याद करो तो खाद निकलेगी घाद निकल जाएगी यहां तुम बच्चे आते हो जो मज़ों जाते हैं वहां एकांद बहुत अच्छी है अब पादरी लोग भी पैदल करते हैं एकदम साइलेंस में रहते हैं और माला हाथ में रहती हैं कोई को देखते भी नहीं है दीरे दीरे चलते जाते हैं पर पालों का है वो लोग कराइस्ट को याद करते रहेंगे बाप को तो जानते ही नहीं मेरे लिए तो कह देते हैं वो नाम रूप से नहा रहा है अब बिंदी है तो देखेंगे क्या बिंदी को याद कैसे करें किसी को पहता ही नहीं ये तो तुम को अभी मालूम पड़ा है क्या कि जो तुम मदबन में आते हो तब पता लगा मदबन काय तो गायन है तो यही है सचा सचा मदबन जहां तुम जाते हो जितना हो सके तुम एकांत में याद में रहो किसी को भी देखो नहीं उपर छटे तो पड़ी हैं बाबा की याद में सवेरे छट पर चले जाओ बड़ा मज़ा आएगा चांतियोर में नहीं जाओ टेरिनिंग सेंटर है हम पर चटे पड़ने भी नहीं पड़ी थी तो बाबा मा कहते हो थे यहां चट पर चले जाओ और कोशिश करो रात को एक दो बज़े जागने की तो नीद को जीतने वाले मशूर हो और उसके लिए रात को जल्दी सो जाओ फिर एक दो बज़े उठकर चट पर एकांत में याद की यातरा करते रहो फिर चट बहरी रहो बहुत जमा करना है बाप को याद करते बाप की महिमा करने लग जाओ आपस में भी यही राय करते रहो बाबा कितना मीठा है उनको याद करने से ही पाप कटेंगे यहां और यहां बहुत जमा कर सकते हैं चांस भी मदवन में अच्छा मिलता है घर में तो तुम कर नहीं सकेंगे फुरसती कहां रहती है दुनिया का वाइबरेशन्स वातावरन बहुत खराब रहता है वहां इतनी याद की यातरा नहीं होगी यह तो बक्की बात है नहीं मदवन में बैटके मज़ा आता है याद करने का इतना यहां इतना नहीं होता वाने अब इसमें लिखने की भी क्या बात है आशिक माशुक लिखते हैं क्या अंदर में देखो हमने किसी को दुख तो नहीं दिया और कितनों को याद दिलाया याद यहां मदवन में हम आते हैं जमा करने वहां कोशिश करो उपर छटो पर एकाथ में जाकर बैटो ख़़ाना जमा करो ये समय है ही जमा करने का साथ रोज पांच रोज आते हो मुल्ली सुनकर जाए एकाहत में बैटो यहां मदवन में तो घर में ही बैटे हो बाप को याद करो तो कुछ तुम्हारा जमा हो जाए अब बहुत माताएं बांदेलिया हैं बंदन में है याद करती हैं शे बाबा बंदन से छुडाओ विकार के लिए कितना मारते हैं शास्तर में खेल दिखाया ना द्रोपती के चीर हरे तुम सब द्रोपतिया हो ना तो बाप को याद करते रहना है बापा युक्ती तो बहुत बतलाते हैं इसमें शनान आदी की भी बात नहीं रहती कि भी नहोगे तब ही अमरे तला करोगे याद बापा याद करोगे हाँ पाखाना यानि लेटिन में जाना है तो शनान जरूरी है मनुशतो शनान के समय भी किसी देवता या भगवान को याद करते हैं तो मुख्य बात है ही याद की ग्यान तो बहुत मिला हुआ है चुरासी के चकर का ग्यान है तो अपने अंदर में बैट कर देखो अपने से पूछो ऐसा मीठा मीठा बाबा जो हमको स्वरक का मालिक बनाते हैं उनको सारे दिन में कितना याद किया मन भागता तो नहीं भागेगा कहां दुनिया तो है ही नहीं ये सब खत्म हो जाना है हम और बाबा ही रहने वाले हैं ऐसे ऐसे अंदर में बाते करो बाहर ने बोरो लोगों को अंदर में बाते करो तो तो फिर बहुत मज़ा आएगा लगी यहां जो भी आते हैं वो बहुत पुराने भगत हैं दौपर के भगत हैं जो नहीं आते वो समझो की आजकल के भगता है वो आएंगे देरी से शुरू से भक्ती करने वाले जरूर बाप से वर्सा पाने आएंगे यहां तुम आते ही हो रीफेश ओने अपने से मेहनत करो एक हफ़ते में तुम इतना माल एकठा कर सकते हो जो वहां बारा मास में नहीं नहीं एक अफ़ता मदबन में पांड़ोबर में बैठ जा एक साल यहां निकटा कर सकते हैं मदबन में तो साथ रोज में सारी कसर निकाल सकते हो यह तो बाबा राय देते हैं अच्छा मीठे मीठे सिक इलदे बच्चों परती मात पिता बाद दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते रूहानी बच्चों की रूहानी बाप को नमस्ते धारना के लिए मुक्सार है एकांत में बैठ बाप को याद कर कमाई जमा करनी है और अपने अंदर चेक करना है याद के समय मन भागता तो नहीं है हम कितना समय सुईट बाप को याद करते हैं दूसरा है सदा इसी खुशी में रहना है कि हमें बाबा ने रावन के पिजड़े से मुक्त कर दिया और अभी हम ऐसी दुनिया में जा रहे हैं जहां ना गर्मी है ना सर्दी जहां सदा ही बसंत रितू है सिर्फ इमेजिन करो कितना मज़ा रहा है ने जहां सदा है बसंत रितू है वर्दान रूहानी नशे द्वारा पुरानी दुनिया को भूलने वाले स्वराज सो विश्वराज अधिकारी भव जो स्वें पर राज़ करेगा वो विश्व के राज़ का अधिकार लेगा ये लेगा कैसे तो उसके लिए क्या आकर नपड़गा पुरानी दुनिया को भूलना है कैसे भूलेंगे जब रूहानी नशे में रहेंगे साथ गुनों के नशे में रहेंगे संगम यूग पर जो बाप के वर्से के अधिकारी है संगम यूग की है तो संगम यूग पर जो बाप के वर्से के अधिकारी है वही सुव राज और विश्व राज अधिकारी बनते है यानि आज सुव राज है कल विश्व का राज होगा आज कल की बात है ऐसी अधिकारी आत्मा रुखानी नशे में रहती है और नशा पुरानी दुनिया सहज भुला देता है अधिकारी कभी कोई वस्तू के व्यक्ति के संसकार के अधीन नहीं हो सकते उन्हें हद की बाते छोड़नी नहीं पड़ती सुटा छूट जाती है उसके लिए करने पड़ेगा स्लोगन हर सेकिंड हर श्वास हर खजाने को सफल करने वाले ही इन्वेस्ट करोगे इन्वेस्ट करने वाले ही सफलता मूरत बनते हैं ओम शांती